C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-4, Saral Samikaran, पृष्ठ पिचासी। चार दशमलव एक, Baudhik Khel. अध्यापिका ने कहा है कि वह Ganit का एक नया अध्याय पढ़ाना प्रारंभ करने जा रही हैं और वह है Saral Samikaran. अप्पू, सरिता और अमीना ने कक्षा छह में पढ़े गए बीज Ganit वाले अध्याय का पुनरावलोकन कर लिया है। क्या आपने भी कर लिया है? अप्पू, सरिता और अमीना उत्साहित हैं क्योंकि उन्होंने एक खेल बनाया है जिसे वे Baudhik Khel यानी माइंड रीडर कहती हैं तथा वे उसे पूरी कक्षा के सम्मुख प्रस्तुत करना चाहती हैं। अध्यापिका उनके उत्साह की सराहना करती है और उन्हें अपना खेल प्रस्तुत करने के लिए आमंत्रित करती है। अमीना खेल प्रारंभ करती है। वह सारा से कोई संख्या सोचने को कहती है तथा उसे Char से गुणा करके गुणनफल में पांच जोड़ने को कहती है। इसके बाद वह सारा से इसका परिणाम बताने को भी कहती है। सारा कहती है कि परिणाम पैंसठ है। अमीना तुरंत घोषणा करती है कि सारा द्वारा सोची गई संख्या पंद्रह है। सारा सिर हिलाकर हाँ कहती है। सारा समेत पूरी कक्षा आश्चर्यचकित हो जाती है। अब अप्पू की बारी है। वह बालू से कोई संख्या सोचने, उसे दस से गुणा करने और गुणनफल में से बीस घटाने को कहता है। इसके बाद वह बालू से उसका परिणाम बताने को कहता है। बालू कहता है कि यह पचास है। अप्पू तुरंत बालू द्वारा सोची गई संख्या बताता है और कहता है कि वह संख्या सात है। बालू इसकी पुष्टि करता है। प्रत्येक व्यक्ति यह जानना चाहता है कि अप्पू, सरिता और अमीना द्वारा प्रस्तुत Baudhik Khel किस प्रकार कार्य करता है। क्या आप देख सकते हैं कि यह कैसे कार्य करता है? इस अध्याय और अध्याय बारह को पढ़ने के बाद आप भली भांति यह जान जाएंगे कि यह खेल किस प्रकार कार्य करता है।
पृष्ठ छियासी। चार दशमलव दो। Samikaran banana. आइए अमीना का उदाहरण लें। अमीना सारा से कोई संख्या सोचने को कहती है। अमीना संख्या के बारे में कुछ नहीं जानती है। उसके लिए यह संख्या एक, दो, तीन इत्यादि, ग्यारह इत्यादि, सौ इत्यादि में से कुछ भी हो सकती है। आइए इस अज्ञात संख्या को एक अक्षर x से व्यक्त करें। आप x के स्थान पर कोई अन्य अक्षर जैसे y, t इत्यादि का प्रयोग कर सकते हैं। इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता कि सारा द्वारा सोची गई अज्ञात संख्या के लिए हम कौन सा अक्षर प्रयोग करते हैं। सारा जब संख्या को चार से गुणा करती है तो उसे चार एक्स प्राप्त होता है। फिर वह इस गुणनफल में पाँच जोड़ती है और चार एक्स जमा पाँच प्राप्त करती है। चार एक्स जमा पाँच का मान x के मान पर निर्भर करता है। इस प्रकार यदि x बराबर एक है तो चार एक्स जमा पाँच बराबर चार गुणा एक जमा पाँच बराबर नौ है। इसका अर्थ है कि यदि सारा के मस्तिष्क में एक होता तो उसके द्वारा प्राप्त परिणाम नौ होता। इसी प्रकार यदि उसने संख्या पाँच सोची होती तो उसका x बराबर पाँच के लिए चार एक्स जमा पाँच बराबर चार गुणा पाँच जमा पाँच बराबर पच्चीस। यानी सारा ने यदि संख्या पाँच सोची होती तो उसका परिणाम पच्चीस होता। सारा द्वारा सोची संख्या ज्ञात करने के लिए आइए उसके द्वारा प्राप्त उत्तर पैंसठ से विपरीत की ओर कार्य करना प्रारंभ करें। हमें ऐसा x ज्ञात करना है कि चार एक्स जमा पाँच बराबर पैंसठ। ये हुआ समीकरण चार दशमलव एक। इस समीकरण यानी इक्वेशन का हल ही हमें सारा के मन की संख्या को बताएगा।
इस प्रकार आइए अब अप्पू के उदाहरण पर विचार करें। आइए बालू द्वारा चुनी गई संख्या को y मान लें। अप्पू ने बालू से इस संख्या को 10 से गुणा कर और फिर गुणनफल में से 20 घटाने को कहा था, अर्थात बालू y से पहले 10y प्राप्त करता है और उसमें से 20 घटाकर 10y घटा 20 प्राप्त करता है। इसका ज्ञात परिणाम 50 है, अतः 10y घटा 20 बराबर 50। ये हुआ समीकरण 4.2। इस Samikaran ka Hal ही बालू द्वारा सोची गई संख्या बताएगा। 4.3 जो हमें ज्ञात है उसकी समीक्षा। ध्यान दीजिए कि 4.1 और 4.2 समीकरण हैं। आइए याद करें कि Kaksha-7 में हमने समीकरणों के बारे में क्या पढ़ा था। समीकरण चर पर एक प्रतिबंध होता है। समीकरण 4.1 में चर x है तथा समीकरण 4.2 में चर y है। शब्द चर यानी वेरिएबल का अर्थ है ऐसी कोई वस्तु जो विचरण कर अर्थात बदल सकती हो। एक चर विभिन्न संख्यात्मक मान ले यानी ग्रहण कर सकता है, अर्थात इसका मान निश्चित या स्थिर नहीं होता है। चरों को प्रायः अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों X, Y, Z, L, M, N, P इत्यादि से व्यक्त किया जाता है। चरों से हम व्यंजकों यानी एक्सप्रेशंस को बनाते हैं। ये व्यंजक चरों पर योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन जैसी संक्रियाएं करके प्राप्त किए यानी बनाए जाते हैं। X से हमने व्यंजक 4x जमा 5 बनाया था। इसके लिए हमने पहले x को 4 से गुणा किया और फिर गुणनफल में 5 जोड़ा था। इसी प्रकार हमने y से व्यंजक 10y घटा 20 बनाया था। इसके लिए हमने y को 10 से गुणा किया और फिर गुणनफल में से 20 को घटाया था। ये सभी व्यंजकों के उदाहरण हैं।
पृष्ठ सत्तासी। उपरोक्त प्रकार के बनाए गए एक व्यंजक का मान चर के चुने गए मान पर निर्भर करता है। जैसा कि हम पहले ही देख चुके हैं कि जब x बराबर एक है तो चार एक्स जमा पाँच बराबर नौ है। जब x बराबर पाँच है तो चार एक्स जमा पाँच बराबर पच्चीस है। इसी प्रकार जब x बराबर पंद्रह है तो चार एक्स जमा पाँच बराबर चार गुणा पंद्रह जमा पाँच बराबर पैंसठ है। जब x बराबर शून्य तो चार एक्स जमा पाँच बराबर चार गुणा शून्य जमा पाँच बराबर पाँच है, इत्यादि। समीकरण चार दशमलव एक चर x पर एक प्रतिबंध है। यह बताती है कि व्यंजक चार एक्स जमा पाँच का मान पैंसठ है। यह प्रतिबंध x बराबर पंद्रह होने पर संतुष्ट होता है। संख्या पंद्रह समीकरण चार एक्स जमा पाँच बराबर पैंसठ का एक हल यानी सॉल्यूशन है। जब x बराबर पाँच है तो चार एक्स जमा पाँच बराबर पच्चीस है, जो पैंसठ के बराबर नहीं है। इस प्रकार x बराबर पाँच इस समीकरण का हल नहीं है। इसी प्रकार x बराबर शून्य भी इस समीकरण का हल नहीं है। पंद्रह के अतिरिक्त x का कोई भी मान प्रतिबंध चार एक्स जमा पाँच बराबर पैंसठ को संतुष्ट नहीं करता है। प्रयास कीजिए। व्यंजक दस वाई घटा बीस का मान y के मान पर निर्भर करता है। Y को पाँच भिन्न भिन्न मान देकर तथा y के प्रत्येक मान के लिए दस वाई घटा बीस का मान ज्ञात करके इसकी पुष्टि कीजिए। दस वाई घटा बीस के प्राप्त किए गए विभिन्न मानों से क्या आप दस वाई घटा बीस बराबर पचास का कोई हल देख रहे हैं? यदि कोई हल प्राप्त नहीं हुआ है तो y को कुछ अन्य मान देकर ज्ञात कीजिए कि प्रतिबंध दस वाई घटा बीस बराबर पचास संतुष्ट होता है या नहीं। चार दशमलव चार समीकरण क्या है?
एक समीकरण में समता या Samika यानी इक्वालिटी का चिन्ह सदैव होता है। समता का चिन्ह यह दर्शाता है कि इस चिन्ह के बाईं ओर के व्यंजक यानी बायां पक्ष LHS का मान चिन्ह के दाईं ओर के व्यंजक यानी दायां पक्ष RHS के मान के बराबर है। समीकरण चार दशमलव एक में LHS चार एक्स जमा पाँच है तथा RHS पैंसठ है। समीकरण चार दशमलव दो में LHS दस वाई घटा बीस तथा RHS पचास है। यदि LHS और RHS के बीच में समता चिन्ह के अतिरिक्त कोई अन्य चिन्ह हो तो वह एक समीकरण नहीं होती है। इसलिए चार एक्स जमा पाँच पैंसठ से बड़ा है एक समीकरण नहीं है। यह कथन हमें बताता है कि चार एक्स जमा पाँच का मान पैंसठ से अधिक है। इसी प्रकार चार एक्स जमा पाँच पैंसठ से छोटा है भी एक समीकरण नहीं है। यह कथन हमें बताता है कि चार एक्स जमा पाँच का मान पैंसठ से कम है। समीकरणों में हम प्रायः यह देखते हैं कि RHS केवल एक संख्या है। समीकरण चार दशमलव एक में यह पैंसठ है तथा समीकरण चार दशमलव दो में यह पचास है। परंतु ऐसा होना सदैव आवश्यक नहीं है। एक समीकरण का दायां पक्ष यानी RHS चर से संबद्ध एक व्यंजक भी हो सकता है। उदाहरणार्थ समीकरण चार एक्स जमा पाँच बराबर छह एक्स घटा पच्चीस में समता चिन्ह के बाईं ओर व्यंजक चार एक्स जमा पाँच है तथा उसके दाईं ओर व्यंजक छह एक्स घटा पच्चीस है। संक्षिप्त रूप में एक समीकरण चर पर एक प्रतिबंध होता है। प्रतिबंध यह है कि दोनों व्यंजकों के मान बराबर होने चाहिए। ध्यान दीजिए कि इन दोनों व्यंजकों में से कम से कम एक में चर अवश्य होना चाहिए।
पृष्ठ अट्ठासी। हम समीकरणों का एक सरल और उपयोगी गुण देखते हैं। समीकरण चार एक्स जमा पाँच बराबर पैंसठ वही है जो समीकरण पैंसठ बराबर चार एक्स जमा पाँच है। इसी प्रकार समीकरण छह एक्स घटा पच्चीस बराबर चार एक्स जमा पाँच वही है जो समीकरण चार एक्स जमा पाँच बराबर छह एक्स घटा पच्चीस है। किसी समीकरण के बाएँ और दाएँ पक्षों के व्यंजकों को आपस में बदलने पर समीकरण वही रहती है। यह गुण बहुधा समीकरणों को हल करने में उपयोगी रहता है। उदाहरण एक, निम्नलिखित कथनों को समीकरणों के रूप में लिखिए। एक, x के तिगुने और ग्यारह का योग बत्तीस है। दो, यदि किसी संख्या के छह गुने में से आप पाँच घटाएँ तो सात प्राप्त होता है। तीन, m का एक चौथाई सात से तीन अधिक है। चार, किसी संख्या के एक तिहाई में पाँच जोड़ने पर आठ प्राप्त होता है। हल। एक, x का तिगुना तीन एक्स है। तीन एक्स और ग्यारह का योग तीन एक्स जमा ग्यारह है। यह योग बत्तीस है। अतः वांछित समीकरण तीन एक्स जमा ग्यारह बराबर बत्तीस है। दो, आइए मान लें कि यह संख्या z है। Z को छह से गुणा करने पर छह z प्राप्त होता है। छह z में से पाँच घटाने पर छह z घटा पाँच प्राप्त होगा। यह परिणाम सात है। अतः वांछित समीकरण छह z घटा पाँच बराबर सात है। तीन, m का एक चौथाई m भाग चार है। यह सात से तीन अधिक है। इसका अर्थ है कि अंतर m बटा चार घटा सात बराबर तीन है। अतः वांछित समीकरण m बटा चार घटा सात बराबर तीन है।
चार, वांछित संख्या को n मान लीजिए। N का एक तिहाई n भाग तीन है। उपरोक्त एक तिहाई जमा पाँच n बटा तीन जमा पाँच है। यह आठ के बराबर है। अतः वांछित समीकरण n बटा तीन जमा पाँच बराबर आठ है। उदाहरण दो। निम्नलिखित समीकरणों को सामान्य कथनों के रूप में बदलिए। एक, x घटा पाँच बराबर नौ। दो, पाँच पी बराबर बीस। तीन तीन एन जमा सात बराबर एक। चार, m बटा पाँच घटा दो बराबर छः। हल। एक, x में से पाँच निकालने पर नौ प्राप्त होता है। दो, एक संख्या p का पाँच गुना बीस है। पृष्ठ नवासी। तीन, एक प्राप्त करने के लिए n के तीन गुने में सात जोड़िए। चार, किसी संख्या m के एक बटा पांचवें भाग में से दो घटाने पर छह प्राप्त होता है। यहाँ ध्यान देने योग्य एक महत्वपूर्ण बात यह है कि एक दिए हुए समीकरण को केवल एक ही नहीं, बल्कि अनेक सामान्य कथनों के रूप दिए जा सकते हैं। उदाहरणार्थ, उपरोक्त समीकरण एक के लिए आप कह सकते हैं, x में से पाँच घटाइए, आपको नौ प्राप्त होता है, अथवा संख्या x नौ से पाँच अधिक है, अथवा नौ संख्या x से पाँच कम है, अथवा x और पाँच का अंतर नौ है, इत्यादि। प्रयास कीजिए। उपरोक्त समीकरणों दो, तीन और चार में से प्रत्येक के लिए कम से कम एक अन्य कथन के रूप में लिखिए।
उदाहरण तीन। निम्नलिखित स्थिति पर विचार कीजिए। राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है। राजू के पिता की आयु चवालीस वर्ष है। राजू की आयु ज्ञात करने के लिए एक समीकरण बनाइए, यानी स्थापित कीजिए। हल, हमें राजू की आयु ज्ञात नहीं है। आइए इसे y वर्ष मान लें। राजू की आयु का तीन गुना तीन y वर्ष है। राजू के पिता की आयु तीन y वर्ष से पाँच वर्ष अधिक है, अर्थात राजू के पिता की आयु तीन वाई जमा पाँच वर्ष है। यह भी दिया है कि राजू के पिता की आयु चवालीस वर्ष है, अतः तीन वाई जमा पाँच बराबर चवालीस। समीकरण चार दशमलव तीन। यह चर y में एक समीकरण है। इसे हल करने पर राजू की आयु ज्ञात हो जाएगी। उदाहरण चार। एक दुकानदार दो प्रकार की पेटियों में आम बेचता है। ये पेटियाँ छोटी और बड़ी हैं। एक बड़ी पेटी में आठ छोटी पेटियों के बराबर आम और चार खुले आम आते हैं। प्रत्येक छोटी पेटी में आमों की संख्या बताने वाला एक समीकरण बनाइए। दिया हुआ है कि एक बड़ी पेटी में आमों की संख्या सौ है। हल। मान लीजिए कि एक छोटी पेटी में m आम हैं। एक बड़ी पेटी में m के आठ गुने से चार अधिक आम हैं, अर्थात एक बड़ी पेटी में आठ m जमा चार आम हैं, परंतु यह संख्या सौ दी हुई है। इस प्रकार आठ एम जमा चार बराबर सौ। समीकरण चार दशमलव चार। इस समीकरण को हल करके आप एक छोटी पेटी के आमों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I T N C E R T New Delhi, Bharat.